नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो के माध्यम से बात कर रहे हैं सपनों में गहने देखने का मतलब जानकर चौंक जाएंगे आप। अगर आप जानना चाहते हैं तो जानिए पूर्ण विस्तार से हमारे वीडियो में लास्ट तक देखकर। आपको हमेशा कई तरह के सपने आते होंगे दोस्तों। कुछ सपनों में आपको अच्छा लगता होगा तो कुछ सपने आपको डरा भी देते होंगे। जब हमें सपने आते हैं तो हम उनमें कई तरह की चीजें और इंसान देखते हैं। आज आपको इसे संबंधित वस्तु के बारे में बताएंगे कि सपनों में जो चीजें आपको दिखती है उनका एक बहुत बड़ा मतलब भी होता है। उन चीजों को देखने का सीधा संबंध आपके वास्तविक जीवन से होता है। ये सपने आपको आने वाले समय और घटनाओं के बारे में बताते हैं, पर हम इसको समझ नहीं पाते कि इन चीजों का क्या मतलब होता है। आज हम आपको बताएंगे कि अगर आज हम आपको बताएंगे कि अगर आपको सपने में गहने दिखाई देते हैं तो इसका क्या मतलब होता है, इससे आपको क्या फल प्राप्त होता है। जी हाँ, सपने में सोना चांदी और गहने अगर दिखते हैं तो इनके कई मतलब होते हैं जो आपको उन बातों के बारे में बताते हैं जो होने वाला है आगे के समय में। आइए जानते हैं सपनों में ज्वेलरी देखने का क्या होता है मतलब। अगर आपने सपने में गहनों को देखा तो इसका मतलब होता है कि आपके आने वाले समय में कोई बहुत बड़ा खर्चा आने वाला है। इसका मतलब ये भी हो सकता है कि आपके परिवार में किसी की शादी भी हो सकती है या कोई बड़ा महोत्सव भी हो सकता है, इसलिए घबराने वाली बात नहीं, सिर्फ आपका खर्च बढ़ेगा और कुछ नहीं। गहना गिफ्ट करना। अगर आपने सपने में देखा कि आप किसी को सोना या कोई ज्वेलरी गिफ्ट कर रहे हैं तो आपको इसे घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आपको जल्दी ही कारोबार में लाभ होगा और आपके दफ्तर में आपका प्रमोशन भी हो सकता है, ऐसा योग भी बन सकता है, इसलिए ये देखना शुभ माना जाता है। गहनों को पहने हुए देखना। अगर आपने अपने आपको सपने में गहने पहने हुए देखा है तो ये भी एक अशुभ संकेत माना जाता है। आपका कोई करीबी आपसे दूर जा सकता है या हो सकता है कि आपकी शादी टूट जाए। ऐसा सपना देखने से आपकी नौकरी जाने के भी संकेत माने जा सकते हैं। ये अशुभ फल देता है। शादीशुदा महिला। ऐसा माना जाता है कि वास्तु के अनुसार सपने में देखी गई हर चीज का कोई मतलब जरूर होता है। अगर आपने सपने में ये देखा कि आप किसी की शादी में उसको गहना दे रहे हैं या आपने ये देखा कि कोई शादीशुदा औरत आपके सपने में आई है या आपने देखा कि किसी की शादी हो रही है और आप उसको देख रहे हैं, ऐसा तब होता है जब आपके यहाँ किसी की शादी होनी होती है।
गहना खरीदना। अगर आपने सपने में ये देखा कि आप सोना खरीद रहे हैं तो इसका मतलब है कि आपका बंद भाग्य अब खुलने वाला है। ऐसा तब होता है जब आप बहुत जल्दी ही कामयाबी प्राप्त करने वाले होते हैं। गहना चोरी होना। अगर आपने सपने में देखा कि आपके गहने भरी भीड़ में कोई चोरी करके ले गया तो इसका मतलब होता है कि आपको अचानक किसी विरोधी के द्वारा नुकसान पहुंचाया जा सकता है, इसलिए ऐसे समय पर आपको सावधान होने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है।
प्यारे दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।